साथियों इस महिने पूरी दुनिया ने दसवे योग दिवस को भरपूर उत्सा और उमंग के साथ मनाया है मैं भी जम्मू कश्मीर के स्रीनगर में आयोजीत योग कारकम में शामिल हुआ था कश्मीर में युवाओं के साथ साथ बहनों बेटियों ने भी योग दिवस में बढ़ चटकर के हिस्सा लिया जैसे जैसे योग दिवस का आयोजन आगे बढ़ रहा है नए नए रेकॉर्ड्स बन रहे हैं दुनिया भर में योग दिवस ने कई शांदार उपलब्दियां हासिल की है साओधी अरब में पहली बार एक महिला अल हनौप साथ जी ने कॉमन योगा प्रोटोकल को लीड किया ये पहली बार है जब किसी साओधी महिला ने किसी में योगा सेशन को इंस्ट्रक किया हो इजिप में इस बार योग दिवस पर एक फोटो कम्पुटिशन का आयोजन किया गया निल नदी के किनारे रेड सी के बिचेच पर और पिरामिडों के सामने योग करते लाखों लोगों की तस्वीरें भहुत लोगप्रिय हुई अपने मार्बल बुद्धा स्टेच्चू के लिए प्रसिद्ध म्यामार का मारा विजरा पैगोडा कम्प्लेक्स दुनिया में मशूर है यहां भी 21 जुन को शांदार योगा सेशन का आयोजन हुआ बहरीन में दिव्यांग बच्चों के लिए एक स्पेशल कैम्प का आयोजन किया गया स्री लंका में विनेशको हेरिटेज साइट के लिए मशूर गॉल्फ फॉर्ट में एक यादगार योगा सेशन हुआ अमेरिका के नियॉर्क में अब्जर्वर्शन डेक पर भी लोगों ने योग किया मार्सल आइलेंड पर भी पहली बार बड़े स्तर पर हुए योग के कारकम में यहां के राष्टपती जी ने भी हिस्सा लिया भुटान के थिम्पू में भी एक बड़ा योग दिवस का कारकम हुआ जिसमें मेरे मेरे मित्र प्रधानमंत्री तोबग्य भी शामूल हुए यानि दुनिया के कौने कौने में योग करते लोगों के विहंगम द्रश्य हम सब ने देखे में योग दिवस में हिस्था लेने वाले सभी साथ्यों का रदय से आभार व्यक्त करता हूं मेरा आपसे एक पुराना आगरभी रहा है हमें योग को केवल एक दिन का अभ्यास नहीं बनाना है आप नियमित रुप से योग करें इससे आप अपने जीवन में सकारात्पक बदलावों को जुरूर महसूस करेंगे